चलिए तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार बताएं आवाज आ रही है आप सभी को? और फिर Live Test स्टार्ट करते हैं। एज ऑलवेज आपके लिए बहुत बेहतरीन क्वेश्चंस आपके लिए हैं। अब आपके लिए SSC CGL, CPO, SSC GD, CHSL और जितने भी एग्जाम है रेलवे के एग्जाम, इन सभी की तैयारी जो है आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। एक बार बताना आवाज आ रही है, सही है ना, सब कुछ ओके है? रिपोर्ट संडे को चीज़ें दिक्कत कर जाती हैं कभी कभी, है ना, हम अलग से पढ़ा रहे होते हैं। चलो तो फिर स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। देखिए हाँ, एक चीज़ और याद रखना, देखो एज ऑलवेज मैं आपको इतना बता चुका हूं कि आपके लिए कंटेंट हमेशा अवेलेबल रहता है, लेकिन सुबह नौ बजे वाली क्लास बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, प्रीशियस है। ठीक है, सुबह नौ बजे वाली क्लास प्रीशियस है स्पीडी साइंस, क्योंकि यार उसमें जो कंटेंट आ रहा है साइंस वहीं से कवर होगी। GK तो हम यहाँ से कवर कर लेंगे, ठीक है, लेकिन साइंस भी कवर करनी है ना, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप सुबह की क्लास पढ़ें, ठीक है। चलिए तो बाकी हम स्टार्ट कर रहे हैं। स्पेशल एसएससी के नोट्स लीजिए, Special Classes ज्वाइन करिए। Telegram channel Aman sir wifistudy पे पीडीएफ मैं आपको दूंगा, पीडीएफ सारी आपको मिलेंगी, ऑब्वियसली पीडीएफ आपको सारी प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। सर्च कर लेना एक बार, ज्वाइन कर लेना। जो कोर्सेज है नए हैं, अभी जैसे नया एसएससी का बैच पैटर्न आया है तो उस हिसाब से कोर्सेज आए हैं आपके लिए, ठीक है। आइकॉनिक Subscription में ये कोर्सेज एसएससी रेलवे गोल में मिल जाएंगे, कोड लगा के LIVEAMAN, ठीक है। डिस्काउंट यहाँ से आएगा, इस कोड से आएगा, चाहे आप अभी एसएससी जीडी के बैच ले लीजिए कोई से भी। चलिए तो अब हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन थोड़े खतरनाक क्वेश्चन है और मजेदार भी है। जैसे सॉलिड एसिडिटी, जो सॉइल की जो एसिडिटी है वो जनरली जो है किसके थ्रू हम ठीक करते हैं, ठीक है। अगर सॉइल बहुत ज़्यादा एसिडिक हो जाए, ठीक है, तो उसको करेक्ट करने के लिए हम क्या उसमें यूज़ करेंगे बताइए? इसमें से इरिगेशन अच्छे तरीके से करेंगे, चलिए, या फिर सोडियम हाइड्रोक्साइड यूज़ करें, या फिर जो है हम इसमें लाइमिंग कर सकते हैं, बताइए क्या इसमें से सही तरीका है? तो रिचा कुशवाहा का सही आंसर लाइमिंग इस क्वेश्चन का आंसर है। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा, बड़े प्यारे प्यारे क्वेश्चन है, ठीक है। आज ना थोड़े से लेवल थोड़ा सा और हाई लेवल कर दिया। मैं हमेशा इस क्लास के क्वेश्चन का लेवल हाई करने की कोशिश करता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन आपको मिल जाए, मेंस लेवल तक जा सके हम, ठीक है। बाकी उसमें छोटी छोटी बातें सीखने को भी मिल जाती हैं। चलिए, फोर्स को हम न्यूटन में एक्सप्रेस करते हैं और डिस्टेंस में, ठीक है, मीटर में। तो वर्क डन किसके इक्वल होगा? सिंपल सा है, वर्क डन जो है किसके इक्वल होगा, कमेंट करिएगा। अगर फोर्स न्यूटन में है और डिस्टेंस मीटर में है तो वर्क डन किसके बराबर होगा? बड़ी सिंपल सी बात है, वर्क डन की यूनिट क्या होती है, है ना। तो वर्क डन की यूनिट के हिसाब से जूल इस क्वेश्चन का आंसर है। बहुत ही आसान क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए इंडिया का first ocean wave energy project launch किया गया था कौन से वर्ष में? बताइए इंडिया का जो सबसे पहला एनर्जी ओशियन एनर्जी का है। ध्यान रखना यहाँ पे दो तीन सवाल रहते हैं, ओशियन एनर्जी की बात हो रही है, एक जियो थर्मल एनर्जी का भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो ओशियन वेव एनर्जी प्रोजेक्ट कब लॉन्च किया गया था, ये क्वेश्चन नहीं होने वाला किसी से, नहीं होने का। चलिए तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, 1991 में इसको शुरू किया गया था। एक बच्चे का आंसर बिल्कुल सही आया है, रिचा खुशावा ने आंसर दिया, बाकी अभी तक किसी का आंसर नहीं आया था। चलिए गुड। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, regulating meeting of trusteeship council, जो यूएनओ का, जो कल मैंने एक डिस्कस किया था क्वेश्चन, मैंने कहा था भाई यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली साल में कितनी बार मिलती है, हमारा कल क्वेश्चन हो गया था एक बार। आज सवाल पूछा जा रहा है कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो ट्रस्टीशिप काउंसिल है वो कितनी बार मिलता है साल में, बताइए। अब ट्रस्टीशिप काउंसिल है, ऐसे मैं आपको नॉन परमानेंट मेंबर की मीटिंग का भी करवा दूंगा, धीरे धीरे यूनाइटेड नेशन से संबंधित सारे क्वेश्चन हो जाएंगे यही पे, ये अच्छा लेवल का क्वेश्चन है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का दो बार, ट्रस्टीशिप काउंसिल जो है दो बार मिलती है और जनरल असेंबली एक बार, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करेगा। बड़ा अच्छा क्वेश्चन और आसान भी है। हाँ जी देखिए, जब आर्टरीज में ब्लड कॉन्ट्रैक्ट होता है तो उस समय ब्लड कितना पंप होता है, एक नॉर्मल ह्यूमन हार्ट जो है कितना ब्लड पंप करता है। अब इधर सारी वैल्यू लिखिए, आ, ये तो क्वेश्चन ही खत्म हो गया, इसमें कुछ बचा ही नहीं, इसमें कुछ बचा ही नहीं, कॉमन सेंस वाली बात होगी यहाँ पे तो, यहाँ पे तो कुछ दिमाग नहीं लगाना। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर 60 सेंटीमीटर क्यूब, ये तो होंगे ही नहीं, वॉल्यूम है, ठीक है, क्यूब में रहेगा पहली बात तो, ये पांच पांच वाले हटाओ, उसके बाद 30 और 60 में से 60 के आसपास का होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन खत्म हो गया, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। एक और क्वेश्चन देखिएगा, है ना, जब मान लो एक वाटर पाइप है, उसमें से लिक्विड जा रहा है, पानी जा रहा है, पाइप में से पानी जा रहा है, तो पानी का प्रेशर इधर भी होगा बराबर, इधर भी बराबर होगा, हर जगह बराबर होगा ना। अगर नॉर्मल पानी जा रहा है किसी पाइप में से तो प्रेशर हर जगह इक्वल डालेगा, वही लिखा है liquid transmit equal pressure in all direction. इस पूरे लॉ को क्या कहते हैं, ये लॉ कौन सा आंसर क्या इस क्वेश्चन में, इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, इस क्वेश्चन को कहा जाता है, इस लॉ को कहता है पास्कल लॉ, ठीक है, बहुत कॉमन लॉ है पास्कल लॉ, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है पता है। 2002 का कॉमनवेल्थ गेम कब कहाँ पे हुआ था? मैं कॉमनवेल्थ गेम के बहुत सारे क्वेश्चन पूछने वाला हूँ, क्योंकि अभी हमारा कॉमनवेल्थ गेम हुआ है तो उसमें से क्वेश्चन तो आने ही है भाई। मैक्सिमम शेयर करो वीडियो को, संडे को भी आपके लिए मेहनत की जा रही है ना, तो आपको उसके लिए वर्ल्ड अफेयर्स और ये सब वीडियोस देखनी चाहिए, सारी चीजें आती है संडे को, स्किप नहीं कर सकते। तो वर्ल्ड अफेयर की वीडियो अभी वाली जो है मैंने भेज देनी है अभी इसी, इसी क्लास के बाद टेलीग्राम पे देख लेना सारे के सारे, ठीक है। 2002 का कॉमनवेल्थ गेम यूके में हुआ था, सबसे पहला कहाँ पे हुआ था कॉमनवेल्थ गेम, हैमिल्टन कनाडा में हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इस बार का कॉमनवेल्थ गेम कहाँ पे, बर्मिंघम में हुआ था। एक और क्वेश्चन देखिए, देखिए बताइए, radioactive substance can be produced from which of the following. वैसे जैसे रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होते हैं वो एटॉमिक एटम में से निकलते हैं क्या, एटम के न्यूट्रॉन में से रेडियो एक्टिव सब्सटेंस निकलते हैं क्या? अब उस हिसाब से, क्योंकि ना क्वेश्चन ऐसे ही दे रखे हैं, इलेक्ट्रॉन गन, एटॉमिक पाइल्स, ये ठीक है परमाणु के ढेर में से निकलते हैं, है ना। ये बहुत आसान क्वेश्चन है।
मान लो अभी यूक्रेन और रशिया की वॉर हुई, रशिया ने यूक्रेन के एटॉमिक न्यूक्लियर प्लांट को डिजास्टर जो है डिस्ट्रॉय कर दिया, तो उसका जो ढेर होगा ना उसमें से भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंस निकलेंगे, ठीक है। तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या है? परमाणु ढेर। बहुत आसान क्वेश्चन था। ट्रांजिस्टर में से कौन सा रेडियो एक्टिव सब्सटेंस निकाल रहे हो? ट्रांजिस्टर आपके कानों में लगता है, ट्रांजिस्टर आपके कानों में लगता है, तो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस लगाओगे अपने कानों में, अल्फा बीटा रेस सुनना चाहोगे कानों से, हाँ थोड़ी कॉमन सेंस लगाओ भाई, कहाँ जा रहे हो ट्रांजिस्टर। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, मदर टेरेसा को मेडिस्के अवार्ड 1962 में मिला था, किस फील्ड में, किस फील्ड में मिला था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, किस फील्ड में मदर टेरेसा को मेडिस्के अवार्ड मिला था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। क्वेश्चन खतरनाक है वैसे, ठीक है, क्वेश्चन बहुत खतरनाक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंसर इस क्वेश्चन का दोस्तों इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग। होता क्या है, ये क्वेश्चन कैसे गलत होता है? मैं वही क्वेश्चन लेके आ रहा हूं जो गलत होने हैं। बच्चे इसमें ना 90% लगाएंगे पब्लिक सर्विस, ठीक है, कि भैया उन्होंने पब्लिक सर्विस की होगी इस वजह से मदर टेरेसा को अवार्ड मिला होगा। नहीं, मदर टेरेसा ने पब्लिक सर्विस के लिए अपनी सिटीजनशिप छोड़ी थी, ये इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग थी, उस समय कोई मदद नहीं कर रहा था एक दूसरे की, तो इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग के लिए उन्हें ये अवार्ड जो है दिया गया था। क्वेश्चन गया आपका। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, पहला ह्यूमन ट्रांसप्लांट, ठीक है, बर्नार्ड के द्वारा किया गया था, ठीक है, एक व्यक्ति थे बर्नार्ड नाम था उनका, पहला ह्यूमन ट्रांसप्लांट किया ही उन्होंने थे। तो ये जो ट्रांसप्लांट कंडक्ट किया गया था कौन से ईयर में कंडक्ट किया गया था, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से कमेंट करिए। अच्छा क्वेश्चन है, क्रिस्टन बर्नार्ड नाम था उनका, क्या नाम था? क्रिस्टन बर्नार्ड। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, शेयर करना बेटा, आंसर क्या है। सात बजे तो हमेशा Live Test देना, टाइम पे दे दोगे ज्यादा बढ़िया रहेगा, और सुबह साइंस पीढ़ी पढ़ लोगे तो बढ़िया ही रहता है। वर्ल्ड अफेयर की वीडियो तो है ही दस मिनट की, दस मिनट भी नहीं आठ मिनट की। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, 1967 में। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, कमेंट बॉक्स पे आंसर देना, कौन सी लोकेशन में पहला ह्यूमन हार्ट ट्रांसप्लांट हुआ था, कौन से देश में हुआ था? क्रिस्टन बर्नार्ड के द्वारा किया गया था, कौन से देश में? और इंडिया में पहला ह्यूमन हार्ट ट्रांसप्लांट किसने किया था, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर भी। चलिए बड़ा आसान क्वेश्चन, देखिए आप सभी जानते हैं अमेरिका पे जो एक टेररिस्ट अटैक बड़े लेवल पे हुआ वो एक ही हुआ, ठीक है, सितंबर 11 वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे। वो कौन से वर्ष में हुआ था, जल्दी से बताइए। 11 सितंबर कौन सा वर्ष था जिस दिन टेररिस्ट अटैक किया गया, क्रैश किया गया? तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है 2001, ठीक है, 11 सितंबर 2001 जो है इस दिन अमेरिका पे अटैक हुआ। उसके बाद अमेरिका ने बहुत बुरी दुर्दशा करी लोगों की, ठीक है, मतलब ह्यूमन जो है कह सकते हैं जो होता है ना ह्यूमन राइट्स डिस्ट्रॉय कर देना एक तरीके से, वैसे अमेरिका ने कर दिए थे उस समय में, ठीक है, एक अटैक की वजह से। एक और क्वेश्चन देखिएगा, numismatic is the study of which of the following.
बड़ा अच्छा जो है ये कंसेप्ट है। बताइए क्या कॉइन्स की स्टडी होती है? जो सिक्कों की स्टडी करते हैं, कितने पुराने साल पुराने सिक्के, जैसे मान लो आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को सिक्के मिल गए, तो आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या करेगा, उसकी जो है स्टडी करने के लिए न्यूमिस्मेटिक स्टडी एक्सपर्ट जो होते हैं उनके पास जाएगा कि भैया हाँ बताओ कि कौन से साल पुराना सिक्का है, तो वो कॉइन की स्टडी को ही न्यूमिस्मेटिक स्टडी कहते हैं, ठीक है। ये हॉबी नहीं है, ये स्टडी है, ठीक है। कलेक्शन ऑफ कॉइन्स वो हॉबी है, उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, जीसस क्राइस्ट जो थे उनको क्रूसिफाइड किया गया था कौन से वर्ष में? बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए पूरी दुनिया में सबसे बड़ा रिलीजन बाय पॉपुलेशन है ना, बाय पॉपुलेशन आप सभी जानते हैं क्रिश्चियनिटी, और जीसस क्राइस्ट उनके गॉड हैं, तो उनके क्रूसिफाइड के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। सर मेरा बहुत ज़्यादा बफर हो रहा है, ठीक है बेटा बफरिंग आपके एंड से हो सकती है शायद, है ना, क्योंकि इधर से तो ओके रिपोर्ट है, हम तो बिल्कुल प्रॉपर तरीके से चल रहे हैं। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है बीस एडी। मैं जो आपसे सवाल पूछ रहा हूं आप इसमें से ना 50% आंसर गलत दे रहे हो सारे। आज मैं देख रहा हूं सारे four B C four B C four B C लगा रहे हैं, ठीक है बेटा। आंसर बीस एडी है और ऐसी चीजें गलत कर रहे हो आप, जो एक अच्छा क्वेश्चन है वो गलत हो रहा है आपसे, है ना। करना नहीं है भाई, क्वेश्चन करने की कोशिश करो। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखो आज के समय में सिक्योरिटी काउंसिल जो है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, उसमें पंद्रह मेंबर हैं आज के समय में, आज के समय में पंद्रह मेंबर हैं। ये बदलाव लाया गया था, ठीक है, ग्यारह से पंद्रह किए गए थे। सवाल पूछा जा रहा है कौन से वर्ष में ग्यारह से पंद्रह किए गए थे, आर्टिकल तेईस में जो है अमेंडमेंट लाया गया था। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। ये आज के समय यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो मेंबर पंद्रह हैं वो ग्यारह से पंद्रह किए गए थे और कौन से वर्ष में किए गए थे। हाई लेवल क्वेश्चन है बहुत ज्यादा। चलो तो आंसर क्या इस क्वेश्चन बेटा कल भी क्लास है, मंडे को तो होनी है, संडे को हो रही है तो ऑब्वियसली मंडे को तो सारी क्लासेस होंगी, है ना। तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का 1965 में, 1965 में मेंबरशिप को 11 से 15 किया गया था। इस क्वेश्चन का आंसर ये है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, तमिलनाडु में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? अभी मैंने एक क्वेश्चन हुआ था, अभी क्लास कराई थी साढ़े पांच बजे, तब मैंने कहा था मेघालय में कितने डिस्ट्रिक्ट है बताओ, बच्चों को वो नहीं आता था क्योंकि थोड़ा डिफिकल्ट हो गया कि भाई नॉर्थ ईस्ट के डिस्ट्रिक्ट कौन याद रखेगा। अब साउथ की बात आ रही है बेटा, डिस्ट्रिक्ट वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है तभी तो करा रहा हूँ। मेघालय में ग्यारह डिस्ट्रिक्ट हैं, तमिलनाडु में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं ध्यान रखना, तमिलनाडु में जो है चेंज है, आ, जो है डिस्ट्रिक्ट बत्तीस हैं। एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? राजीव गांधी जी को असैसिनेट किया गया था कौन से वर्ष में, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। लिट्टो के द्वारा जो है गांधी जी पर अटैक किया गया, ठीक है, गांधी जी को बताया भी गया था राजीव गांधी जी को कि आपकी जान को खतरा है, फिर भी वो गए, है ना। महात्मा गांधी जी को भी तो नथुराम गोडसे के द्वारा मारा ही गया था, असैसिनेट ही किया गया था। आज दो अक्टूबर भी है वैसे महात्मा गांधी जी का जन्म दिवस। चलिए 1991 इस क्वेश्चन का आंसर है, 1991 में। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए ब्लैक फ्लैग क्या सिग्निफाई करता है, क्या दर्शाता है? ओलंपिक में दर्शाया गया था पहली बार ब्लैक फ्लैग।
एक ओलंपिक गेम्स में खिलाड़ी ने टॉप पोजीशन जीती थी और वो अपने अवार्ड को लेने के समय पे ना ब्लैक फ्लैग पहन के आया था। To protest, to protest, to protest against the inequality, to protest against the racism, ठीक है, जो रंग भेद है उसके खिलाफ। चलिए, film and TV institute India का कहां पे लोकेटेड है? आंसर क्या इस क्वेश्चन का बताइए। फिल्म एंड टीवी इंस्टीट्यूट कहां पे है? अच्छा, आप जैसे इसमें पुणे महाराष्ट्र लिखा हो, वैसे आप देखते हो, सब जानते हो कि यार फिल्में बनती है मुंबई में, सिंपल सा है, film is equal to Mumbai है, है ना। 90% मूवीज का सेटअप सारा मुंबई से ही होता है, चाहे शूटिंग कहीं पे भी हो, है ना। तो भैया पुणे महाराष्ट्र में ही तो ये होना चाहिए, कॉमन सेंस तो यही कहती है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Light year is the unit of which of the following. जैसे आपको क्वेश्चन मिलते हैं ना, पारसेक, पारसेक किसकी यूनिट है बताओ, लाइट ईयर किसकी यूनिट है बताओ, ठीक है, एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट किसकी यूनिट है बताओ, ये सब किसकी क्या वैल्यू है ये सब पता होना चाहिए। ये सारे डिस्टेंस हैं, ये सारे के सारे जो हैं क्या है, डिस्टेंस है। इसका पूरा डिस्कस हम सुबह स्पीडी साइंस में करेंगे। स्पीडी साइंस में धीरे धीरे सारे क्वेश्चन आने हैं, तो आपका स्पीडी साइंस सुबह नौ बजे होता है, उसमें कर लेंगे। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, पते पेनिसिलिन की डिस्कवरी करी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, है ना, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा पेनिसिलिन की डिस्कवरी की गई। और पेनिसिलिन क्या है? पेनिसिलिन एक इंजेक्शन है क्या, एंटीसेप्टिक है, डिसइंफेक्टेंट है, एंटीबायोटिक है, बताइए क्या है इस क्वेश्चन का answer? What is penicillin? Penicillin is widely used as which of the following? चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? एंटीबायोटिक। सिंपल सा है, बेसिकली जो इंजेक्शन बनते हैं वो एंटीबायोटिक ही होते हैं, ठीक है। बेसिकली जो इंजेक्शन बनते हैं वो एंटीबायोटिक ही होते हैं, किसी भी चीज का एंटीडोट या एंटीबायोटिक वर्ड हम यूज करते हैं, ठीक है। तो इंजेक्शन ही तो है ये अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का। हंड्रेड ईयर वॉर कौन से दो देशों के बीच में रही? इनकी वॉर ऐसी नहीं थी कि सिर्फ और सिर्फ बाय फुट या फिर बाय रफल्स एंड ऑल इनसे वॉर लड़ी जाती थी। इनकी वॉर कुछ ऐसी थी कि एक देश ने आर्किटेक्ट बना दी, एक बड़ी बिल्डिंग खड़ी कर दी, तो दूसरा देश भी बिल्डिंग खड़ी करने के लिए जो है तैयार करेगा, बड़े बड़े आर्किटेक्ट ढूंढेगा। कल्चरल वॉर, इकोनॉमिक वॉर, ठीक है, आर्मी वॉर, सब फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में हुआ, ठीक है। ये इस क्वेश्चन का आंसर है। फ्रांस और इंग्लैंड के बीच में दोनों भाई भाई थे, लेकिन जो भाई भाई होते हैं कभी कभी लड़ जाते हैं, ठीक है। तो फ्रांस और इंग्लैंड ऐसे ही लड़े थे, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताएगा किंग हमुराबी जो है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, किसी को ना पता हो लेकिन अभी पता भी होना चाहिए। दुनिया की सबसे पहली आर्मी जो है किंग, ठीक है, हमुराबी के द्वारा बनाई गई थी, दुनिया की सबसे पहली आर्मी। और ये आर्मी इन्होंने कौन से वर्ष में बनाई थी, बताइए आंसर क्या है। ये भी याद रखना कि दुनिया की सबसे पहली आर्मी जो है वो किसने बनाई थी, हमुराबी ने, और कौन से वर्ष में, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का?
अच्छा, तो आंसर है 2000 बीसी में, ठीक है, 2000 बीसी। एक और क्वेश्चन देखिएगा, गैल्वनाइजेशन में कौन सा मेटल यूज करते हैं? बहुत ही सरल सवाल हो गया ये कि भाई गैल्वनाइजेशन में कौन सा मेटल यूज किया जाता है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अच्छा, तो गैल्वनाइजेशन देखो, जैसे अभी ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट नहीं, आसान है थोड़ा सा। एल्यूमिनियम और जिंक, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, जिंक इस क्वेश्चन का आंसर है। गैल्वनाइजेशन एक प्रोसेस ऐसी है जो कोरोजन जैसी चीज़ों को रोकने में हेल्प करती है, तो उसमें जिंक की परत चढ़ा देते हैं लोहे के ऊपर, जिससे वो जो है कम समय में, कम समय तक जो है, जो है ज़्यादा समय तक सेफ रहता है। एक और क्वेश्चन देखिए, रेयर अर्थ फैक्ट्री कहाँ पे लोकेटेड है? जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। रेयर अर्थ फैक्ट्री कहाँ पे लोकेटेड है? बेटा पार्टिसिपेट करना, ठीक है, थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे ना अपने आप चीज़ें समझ आने लग जाएंगी। मैं तो आज संडे है Live Test करा रहा हूँ आपको, ये क्लास आपकी डेली सात बजे होती है, प्रॉपर एक टाइमिंग फिक्स कर लो कि हाँ भाई सात बजे पढ़ना है सर से और चीज़ें कवर करनी है, ठीक है, तो करना स्टार्ट कर दो। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? एलुवा केरला में है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। इंडिया का फर्स्ट एटॉमिक रिएक्टर कौन सा है? उसका नाम पूछा गया, लोकेशन नहीं, नाम पूछा गया है। इंडिया का सबसे पहला एटॉमिक रिएक्टर कौन सा है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि दोस्तों इंडिया का जो सबसे पहला एटॉमिक रिएक्टर है वो कौन सा है? तो आंसर है अप्सरा, ठीक है, अप्सरा है, अप्सरा नाम है एटॉमिक रिएक्टर जो इंडिया का सबसे पहला एटॉमिक रिएक्टर बना था। एक और क्वेश्चन है, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना अमन सर wifistudy, क्योंकि ना यार पीडीएफ तो मिलनी है इसकी, ठीक है, और पीडीएफ से फायदा भी होगा, तो अमन सर wifistudy आप ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, पीडीएफ आपको मिल जाएगी। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियनोग्राफी कहाँ पे लोकेटेड है? पता है कहाँ पे लोकेटेड है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशियनोग्राफी? चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ये कहाँ पे? पानाजी गोवा में लोकेटेड है, ठीक है, पानाजी गोवा। एक और क्वेश्चन देखिएगा, देखिए जो दो विकेट्स होती हैं क्रिकेट में, उनके बीच में कितना, क्रिकेट का जो पिच होता है वो पिच कितने साइज का होता है? बाईस यार्ड का होता है। बताइए कितने साइज का होता है? बाईस यार्ड का होता है क्रिकेट का पिच। बिल्कुल साइंटिफिक असिस्टेंट का भर सकते हैं, लेकिन मे बी उसमें एक डिप्लोमा की रिक्वायरमेंट हो, लेकिन यार वो तो आप जो है ना उसका नोटिफिकेशन पढ़ो दोस्त, बिना नोटिफिकेशन के बताया नहीं जा सकता कि क्या रिक्वायरमेंट है। सबका अलग अलग रिक्वायरमेंट होता है ना, हर स्टेट में भी अलग अलग हो जाता है। बाईस यार्ड इस क्वेश्चन का आंसर है, या तो आप नोटिफिकेशन टैग कर देना इसी पे लिंक पे, मैं देख लूंगा, बता दूंगा आपको, समझा दूंगा, ठीक है। मुरादाबाद उत्तर प्रदेश फेमस है किसके लिए बताइए?
कमेंट बॉक्स में डाउट डाल दे करो अपने, ठीक है, या वर्ल्ड अफेयर की वीडियो में आप जुड़ सकते हैं, उसमें जुड़े मेरे साथ अगर आप कोई डाउट है तो। तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का? मुरादाबाद यूपी जो है फेमस है, पीतल के बर्तन बनते हैं वहां पे। मुरादाबाद में चाइल्ड जो लेबर है वो भी सबसे ज्यादा है, मुरादाबाद यूपी इसके लिए भी फेमस है वैसे तो। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, गैब्रियल डैनियल फ़ारेनहाइट जो फ़ारेनहाइट थे, इनके द्वारा क्या किया गया था, ये क्या थे, स्टेटमेंट सही कौन सी है? ठीक है, जैसे अभी गैब्रियल डैनियल फ़ारेनहाइट की बात करें, ये जर्मन फिजिस्ट थे, मरकरी थर्मामीटर बनाया, टेम्परेचर स्केल डिवाइस बनाया, तो सब कुछ इन्हीं के द्वारा किया गया। शायद आंसर इस क्वेश्चन का ऑल ऑफ द अबव है, ठीक है, शायद आंसर इस क्वेश्चन का ऑल ऑफ द अबव है। एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, Poland Chadwick is associated with the place for which of the following sports, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, ये किसके लिए एसोसिएट है? स्काइंग के लिए एसोसिएटेड है। तो वैसे ये सिंपल सा है, किसी खिलाड़ी का नाम या फिर कोई टर्म जो है ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम में मिल रहा है, या तो खिलाड़ी का नाम मिलेगा फेमस होगा, या तो कोई टर्म मिलेगी, ठीक है। तो स्पोर्ट्स की टर्म्स के बारे में थोड़ा बहुत याद रखना, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, नील आर्मस्ट्रॉन्ग और एडविन एल्ड्रिन जो है ये फर्स्ट पर्सन थे, ये कहाँ पे लैंड किए थे सबसे पहले? स्टेप ऑन द मून है, वॉक ऑन द स्पेस है, सर्कल द मून है, क्या आंसर सही है बताइए? नील आर्मस्ट्रॉन्ग, आसान है क्वेश्चन है ना। चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जैसे अगर मैं नील आर्मस्ट्रॉन्ग की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर ये है कि ये पहले पर्सन थे जो मून पे कदम रखे थे, है ना। इंडिया के पहले पर्सन स्पेस पे जो गए थे राकेश शर्मा एंड ऑल, ये सब बहुत ईजी चीज़ें हैं, ठीक है। यूरिक के ऊपर क्वेश्चन आता है रशिया के साइंटिस्ट के ऊपर, ठीक है, जिनका निधन भी हुआ, तो ये सब आसान क्वेश्चन है खैर, ठीक है। जैसे रा, राकेश शर्मा जी पे क्वेश्चन, ये कौन से कॉस्मोट थे जो कि स्पेस पे पहुंचे थे वर्ल्ड के, इन टोटल वर्ल्ड में जितने कॉस्मोट पहुंचे हैं, ठीक है, उनमें से राकेश शर्मा कौन से नंबर पे थे? बड़ा खतरनाक क्वेश्चन हो गया। चलिए तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का कमेंट करो, बहुत ही खतरनाक क्वेश्चन हो गया, क्योंकि ये तो सीधा आपसे पूछ लिया गया कि कौन से नंबर के थे पूरी दुनिया में। इंडिया में तो चलो हम समझते हैं पहले होंगे, पूरी दुनिया में वन थर्टी नाइन्थ नंबर पे थे क्या? चलिए तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का one thirty ninth cosmonaut to go on the space. चलिए national institute of occupation health कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए? National institute of occupation health जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ये national institute of occupation space कहाँ पे, देखो ये फैक्ट है, हमें जैसे बेंगलोर में इतनी फेमस चीज़ें जो बन रही हैं, पुणे में अभी हमने डिस्कस किया, ठीक है, मुंबई में जैसे टीवी इंस्टीट्यूट है, ये सब चीज़ें हैं, तो आपको ये फैक्ट याद रखने पड़ेंगे भैया, ज़्यादा से ज़्यादा याद रखो। यूएनओ के हेडक्वार्टर कहाँ पे, इजी क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का?
डियर पुष्पाराज, नाम बड़ा प्यारा रखे हो। आ, ये ये वाली जो क्लास है ना, इसके जो आप क्वेश्चन देख रहे हो ये gs में तो काम आएंगे डायरेक्टली, ठीक है। मैथ्स रीजनिंग के लिए अनअकैडमी में आप जुड़ सकते हो, कोड यूज़ कर लेना LIVEAMAN। फ्री क्लासेस भी देख सकते हो, वो भी अवेलेबल हैं, ठीक है, डिपेंड्स ऑन you. New York जो है इस यहाँ पे लोकेटेड है यूएनओ, ठीक है। मिल्खा सिंह जो है, मिल्खा सिंह फेमस है 1960 के ओलंपिक्स के लिए, जो कि एथलेटिक्स में उन्होंने भाग लिया था। उसमें वो फोर्थ नंबर पे थे क्या 400 मीटर के फाइनल में। मूवी में भी एक मूवी भी आई थी, उसमें भी दिखाया गया था कि उनका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं रहा था उस समय, ठीक है। आंसर क्या है बताइए। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, फोर्थ इन द 400 मीटर फाइनल है, ठीक है। तो ये इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, study of life in outer space is called as what, तो दैट इज कॉल्ड एक्सोबायोलॉजी, ठीक है, that is called as exobiology. बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि भाई जो हमारा जो हमारा आउटर स्पेस है, ठीक है, उसकी स्टडी को हम एक्सोबायोलॉजी कहते हैं, ठीक है। एक आसान क्वेश्चन है, कुछ ज्यादा ही। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करिए, राइट ब्रदर्स ने किसका इन्वेंशन किया था? एक फ्री का क्वेश्चन। पेपर में क्या होगा कि कुछ क्वेश्चन बहुत फ्री के होंगे, जैसे कि ये क्वेश्चन एक फ्री का ही क्वेश्चन समझिए, ठीक है। तो बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, एक फ्री का क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। चलो बताओ आंसर क्या इस क्वेश्चन का। चलो तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का, एरोप्लेन। इजी क्वेश्चन हो गया। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ये आसान है क्वेश्चन, इसमें कुछ भी नहीं है। सरफेस टेंशन जो क्रिएट होता है ना, सरफेस टेंशन ही होता है कि एक लिक्विड जो है सर्कल की फॉर्म में आने की कोशिश करता है। सबसे छोटा एरिया सर्कल होता है जो है, है ना, तो स्मॉलेस्ट पॉसिबल एरिया क्रिएट करने के लिए वो एक बबल टाइप बनाता है। और वो किस वजह से कि भैया वो जो है एक अट्रैक्शन होता है, कोहेशन होता है किसी चीज का जुड़ना, कोहेशन होता है किसी चीज का जुड़ना, है ना। तो वही चीज है। एक और क्वेश्चन देखिए, कमाल अतातुर्क जो है क्या थे, मतलब ये अगर आपने नाम सुना हो, वैसे तो इसमें जैसे एक वर्ड लिखा हो तर्क, तुर्क वर्ड लिखा हो, आप क्या तुर्क से आप आंसर लगा सकते हो? बेटा सुबह भी क्लास होती है स्पीडी साइंस, और शाम को सात बजे आपका wifistudy का ये कंटेंट रहता है। शाम को जो ये वाला कंटेंट है नहीं, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। अगर आपको कोई भी पेपर तीन महीने के अंदर या दो महीने के अंदर देना है, कोई भी पेपर दो महीने के अंदर या तीन महीने के अंदर देना है, बहुत अच्छी प्रैक्टिस आपको इन क्वेश्चन से हो जाएगी। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, तुर्क लिखा है the founder of modern Turkey, ठीक है। तो ये मॉडर्न टर्की जो आज के समय का, इसके फाउंडर माने जाते हैं। इंडिया का जो पहला टेक्निकलर फिल्म 1950 में प्रोड्यूस किया गया था, वो फिल्म कौन सा था बताएं। अच्छा क्वेश्चन, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पहला टेक्नो कलर फिल्म कौन सा था? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? पहला टेक्नो फिल्म कौन सा? झांसी की रानी, ठीक है, ये है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? फिलोलॉजी जो है ये क्या है? Study of which of the following bones, muscles, architect, language, किसकी स्टडी को हम कहते हैं, ठीक है, फिलोलॉजी। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। चलो तो फिलोलॉजी जो है किसकी स्टडी है, ठीक है, तो स्टडी ऑफ बोन्स है, मसल्स, आर्किटेक्ट या लैंग्वेज। तो मुश्किल हो गया क्वेश्चन है ना, ऐसे क्वेश्चन ये एक लेवल हाई हो जाता है आंसर इस क्वेश्चन। साइंस ऑफ लैंग्वेज या study of language is called as philology, ठीक है। तो भाषा शास्त्र लिखा हुआ है वैसे हिंदी में, नकल तो वैसे लग गई है इधर आराम से, पेपर में भी ऐसी नकल मिलेगी अगर आप हिंदी को चूज करोगे। भाषा शास्त्र क्या है, तो that is the science of language, वाह, है ना, हिंदी में पढ़ लो। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर। 2012 का ओलंपिक्स कहाँ पे फेमस थे? 2012 के 12 अभी टोक्यो में हुआ, 2012 के कहाँ पे, 24 के पेरिस में होंगे, 28 के कहाँ पे होंगे, ठीक है, तो ये सब पता होना चाहिए। आंसर क्या इस क्वेश्चन का, ठीक है। सर क्या मैथ्स के लिए अनअकैडमी कोर्स है? बेटा बहुत सारे कोर्स हैं, कोई नहीं, मतलब बहुत सारे कोर्स हैं, आप अनअकैडमी ज्वाइन कर लेना आराम से, उसमें कोर्स देखिए, ठीक है। मेरे टेलीग्राम पे जुड़ जाओ, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा, ठीक है। अमन सर wifistudy ज्वाइन कर लो, लिंक शेयर कर देंगे, डोंट वरी। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? ये है लंदन, फेमस थे 2012 के ओलंपिक लंदन में बहुत फेमस हुए। इंडिया सबसे ज्यादा किस चीज का डिपॉजिट रखता है? इंडिया का डिपॉजिट, इंडिया किसी में है सबसे आगे? गोल्ड, कॉपर एंड ऑल। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का? अच्छा तो आंसर है मीका, इस क्वेश्चन का आंसर है यही मिलता है इंडिया में, तार वार के लिए यूज होता है। पहले विंटर ओलंपिक गेम्स, अभी जैसे बीजिंग में ओलंपिक गेम्स हुए थे ना, तो वैसे बताइए पर जो सबसे पहले विंटर ओलंपिक गेम्स हुए थे वो कहाँ पे हुए थे? ऑस्ट्रिया, यूएसए, फ्रांस, अल्बर्टा, कहाँ पे पूरी दुनिया के सबसे पहले विंटर ओलंपिक गेम्स हुए थे? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि जो सबसे पहले ओलंपिक विंटर गेम्स हुए थे वो हुए थे कैमोनिक्स, फ्रांस, फ्रांस में सबसे पहले हुए थे। देखो मैं आपको एक चीज रियलिटी बता रहा हूं, अभी मैं पोल नहीं दे रहा आपको, अगर मैं अनअकैडमी पे ये क्लास पोल से करा दूं ना, आप में से 50% बच्चे जो हैं इनमें से किसी क्वेश्चन के आंसर ढंग से नहीं जानते।
पेपर में आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे। अब आप सोच लो आपको कितनी मेहनत करने की जरूरत है। अब ना ये समझो कि आपको ना अब हर सवाल नया है तो आपको हर सवाल देखना है, एटलीस्ट देखोगे भी नहीं तो पेपर में क्या जाओगे, है ना, पेपर में कुछ नहीं आएगा फिर। समझो इस चीज को, क्वेश्चन हर कोई करो, हर क्वेश्चन देखो, काम आएगा फिर क्वेश्चन, है ना। लुधियाना सिचुएटेड है कौन सी नदी के किनारे? अब ये तो आसान है, गोदावरी हो नहीं सकता, यमुना नहीं हो सकता, गोमती भी नहीं हो सकता, सतलुज बसता है पंजाब में, है ना, पांच नदियों में, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन नहीं करना। राजस्थान की लोकसभा सीट कितनी है बता सकते हो? वैसे ये भी राजस्थान की लोकसभा सीट कितनी है? क्लास कब तक होती है ये ना पूछो, ये पूछो कब होती है स्टार्ट। सात बजे, सात बजे स्टार्ट हो जाती है। देखो संडे है, मे बी मैं आपको शॉर्ट सेशन कराऊं संडे को, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन क्लास सात बजे फिक्स है कि लाइव हो जाएगी सात बजे क्लास हर दिन, चाहे संडे क्यों ना हो, ठीक है। तो टाइम पे आ जाया करो सात बजे, wifistudy पे सात बजे आ जाया करो। एक मोमेंटम बनाओ क्लास का, Live Test का मजा आए फिर धीरे धीरे पढ़ने का, और है ना। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आ, जो लोकसभा की सीट राज्यसभा की जो राजस्थान की है वो पच्चीस है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइएगा इंडिया का पहला सैटेलाइट, बहुत इजी क्वेश्चन, इंडिया की जो सबसे पहली सैटेलाइट है उसका नाम क्या था? जल्दी से बताइए, बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर है आर्यभट्ट, है ना, आर्यभट्ट सबसे पहली सैटेलाइट, कुछ ज्यादा ही आसान क्वेश्चन, ठीक है। इंडिया की सबसे पहली सैटेलाइट आर्यभट्ट। ऐसे अलग अलग भी होती है, जैसे कम्युनिकेशन सैटेलाइट पहली अलग थी, ठीक है, वेदर फॉरकास्टिंग के लिए सैटेलाइट अलग थी, तो अलग अलग सैटेलाइट हैं। आर्यभट्ट नहीं है बेटा, आर्यभट्ट है, ठीक है, फर्क होता है थोड़ा सा आर्यभट्ट और आर्यभट्ट में, ठीक है। क्या यार, क्या करते हो यार। रंगस्वामी कप जो है ये कौन सी गेम से संबंधित है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अच्छा तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अच्छा तो इस क्वेश्चन का आंसर बेटा ऐसे सैटेलाइट की बात नहीं करनी, पढ़ना है, ठीक है, रेंज से बाहर चले जाओगे, फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी एकदम से। हॉकी इस क्वेश्चन का आंसर है, रंगस्वामी कप जो है हॉकी इस क्वेश्चन का आंसर है। फ्रेडरिक सेंगर जो है इनको दो बार नोबेल पुरस्कार मिला। सवाल अब ये पूछ रहा है कौन से सब्जेक्ट में इन्हें मिला या फिर अलग अलग सब्जेक्ट में मिला, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है। सर प्रीवियस ईयर करवाया बेटा, सारे प्रीवियस ईयर है, लेकिन बहुत ज्यादा बाबा आदम के जमाने के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन नहीं करवाऊंगा कि भाई बोलो दो हज़ार बारह के क्वेश्चन करवा दो।
ऐसे क्वेश्चन आते थे, मतलब आंखें थोड़ी सी भी खुली होंगी ना, एक वर्ड दिख जाएगा तब आंसर लगा दोगे। हमें प्रीवियस ईयर करने हैं 18, 19, 20, 18 भी बहुत दूर है भाई, 20, 21, 22 ये करने हैं हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, है ना। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है केमिस्ट्री 1958, 1980, केमिस्ट्री में ही मिले इन्हें, ठीक है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट है? सर सामने से हटो, बिल्कुल हटेंगे, पहले बताएंगे ना कुछ तब हटेंगे। रियर रिचा खुशावा। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है hygrometer. Very easy to answer question, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, डाइंस एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। एक ग्राम वेट में कितने डाइंस होते हैं, मतलब फोर्स की भी यूनिट कह सकते हैं, बताइए एक ग्राम वेट में कितने डाइंस होते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। एक तो बचपन में डाइन होती थी, ठीक है, जो हम देते थे, खेलते थे ना बचपन में, खेले हो कभी कि नहीं बचपन की गेम, या फिर टाई लगा के बैठे थे बचपन में ही? बताओ एक ग्राम वेट में कितनी डाइंस होती हैं, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए आंसर 1981 इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। आ, 2018 का नहीं करेंगे, पहला ही करना है और लेटेस्ट करना है। मॉडर्न फुटबॉल जो है ये कौन से देश में इवॉल्व हुआ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? शिवम पांडे, रिप्लाई आया बेटा? बताओ, नहीं आया तो करवा देते रिप्लाई। भाई ऐसे कार्यों के लिए और भी सोशल साइट्स हैं, ठीक है, चैट बॉक्स पे तो छोड़ दो यार। चलिए संडे है, जवाब थोड़ा आसानी से दे देंगे हम। इंग्लैंड इस क्वेश्चन का आंसर है। मॉडर्न फुटबॉल जो है इंग्लैंड में, ठीक है, ये शुरू किया गया था। ओजोन लेयर रिस्ट्रिक्ट, देखो ओजोन लेयर जो है अल्ट्रा वायलेट रेज को जो है प्रोटेक्ट करती हैं, ठीक है, बहुत सिंपल सा है। इसकी वजह से ही जो है ओजोन लेयर डिप्लीशन भी हो रहा है, जो C F C gases and all है, ठीक है। अल्ट्रा वायलेट रेस इस क्वेश्चन का आंसर है। आ, इंडिया ने पहला पोखरण ब्लास्ट किया था राजस्थान में, जो जिसके ऊपर एक मूवी बनी है, पोखरण मूवी बनी है, वो कौन से वर्ष में? अच्छा क्वेश्चन है। इंडिया ने बड़ा छुपते छुपाते ये टेस्ट किया था, ठीक है, एक्सपर्टीज थी इंडिया की, जो इंडिया ने न्यूक्लियर टेस्ट कर दिया, ईरान पछता रहा आज तक, समझ रहे हो, है ना। चलिए तो आंसर क्या इस क्वेश्चन का? अमेरिका किसी को करने नहीं देता, अमेरिका कहता हम कर लिए बस काफी है, अब नहीं करेगा कोई, हमें ही स्वाद लेना था न्यूक्लियर रिएक्टर का, न्यूक्लियर टेस्ट का। चल तो आंसर इस क्वेश्चन का 1974, ठीक है। चलिए बताइए, झारखंड जो है बिहार के या।
झारखंड कौन सी स्टेट के ईस्टर्न साइड में? चलो तो आंसर इस क्वेश्चन का वेस्ट बंगाल, ठीक है, वेस्ट बंगाल। महाबलेश्वरम लोकेटेड है कहाँ पे? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? महाबलेश्वरम कहाँ पे? महाराष्ट्र में लोकेटेड है। बहुत ही आसान क्वेश्चन हुआ ना, ठीक है, महाराष्ट्र में, ठीक है। चलिए, है ना, एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? गुवाहाटी हाई कोर्ट का जुडिक्शन कहाँ पे है? देखो गुवाहाटी हाई कोर्ट ऐसा है कि ये जज जो है इनको ज़्यादा काम होता होगा, ठीक है, मतलब बेसिकली हर स्टेट के लिए तो ये जज बने बैठे, मतलब गुवाहाटी हाई कोर्ट के जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बने होते होंगे उनको थोड़ा काम ज़्यादा पड़ जाता होगा। नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश, असम सभी के लिए है, है ना। कहाँ गए आप, कीप करना पड़ेगा। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है, सल्फर किसमें प्रेजेंट नहीं होगा, बताइए आंसर क्या है। सर इंग्लिश का टाइम बताए ना ssc cgl के लिए। आ, बेटा देख लेना आप wifistudy पे एक बारी कहाँ किस समय इंग्लिश हो रही है। आ, बाकी आप gk का तो आपको फिक्स कर दिया, सात बजे पढ़ते ही हैं हम ssc cgl. एसएससी के एग्जाम्स कोई भी हो तैयारी हम करा देंगे, एसएससी के एग्जाम की गारंटेड है। और अगर साइंस पढ़नी है तो भाई सुबह पढ़ो नौ बजे, क्योंकि हम पढ़ाते हैं वो ऐसे साइंस पढ़नी है ग्रुप डी के लिए बहुत पढ़ाई जाती है तो उसके लिए पढ़ा रहे तो आपके एसएससी में ऑटोमेटिकली आएगी। gk इसमें ज़्यादा आती है तो इसके लिए gk पढ़ा रहे तो ऑटोमेटिकली हर एग्जाम में ज़्यादा आएगी, ठीक है। तो आंसर सल्फर किसमें नहीं है, क्लोरोप्लाइट में नहीं है। एडमंड हिलरी जो है माउंट एवरेस्ट पूछे थे कौन से वर्ष में कैप्चर किया था इन्होंने माउंट एवरेस्ट, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन। अच्छा सुबह साइंस पढ़ने कौन कौन आने वाला है? वैसे डेली आते ही हैं ऑलमोस्ट सारे, जो बच्चे इस टाइम पढ़ते हैं वो सभी आ रहे हैं, साइंस पढ़ने आते ही आते हैं, क्योंकि साइंस का वेटेज है दस से बारह नंबर। एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखो जो जो डेली पढ़ रहा है सुबह साइंस भी, ठीक है। 1953 इस क्वेश्चन का आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। देखो ये मिधानी जो है <laughs> नहीं करना है भाई मिश्रा जी, आपको नहीं करेंगे। मिश्रा दत्तू निगम लिमिटेड नाम ही गजब है, छोड़ के चलूंगा, नहीं आएगा क्वेश्चन, गारंटी देता हूँ। सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन जो है इंडिया का कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन वैसे इसमें से कौन सा है? श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश, सलीम तमिलनाडु।
सर मैं नहीं आता साइंस में, मेरी आत्मा आती है। बेटा ये कौन सी साइंस लगाए हो, आप नहीं आते आपकी आत्मा आती है। पता आपकी आत्मा कब आ पाएगी आप ना हो तो। समझ रहे हो इस साइंस को क्या साइंस बता रहे हो। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर है। जहां आप जाते हैं वहां आपकी आत्मा साथ जाती है, ठीक है, तभी आप जीवित हैं, समझ रहे हो। चलिए आंसर क्या है? फेमस स्कल्पचर जहां पे प्यार दर्शाया गया, मतलब आर्ट ऑफ लव दर्शाया गया है, 1950 एडी में बनाया था। ये कहाँ पे बना है? फेमस है मध्य प्रदेश में। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। Okay dear Anjali, Telegram channel join कर लो, रेगुलर जुड़ पाओगे। चलिए आंसर खजुराहो टेम्पल्स हैं, प्यार तो इसी में दर्शाया गया, आर्ट ऑफ लव बहुत प्यारा मतलब आर्ट दर्शाया गया। आप उसके ना यूनिकनेस को समझना किसी दिन, ठीक है। चलिए तो एक और क्वेश्चन देखिएगा। इंदिरा गांधी वाज असैसिनेट, जैसे राजीव गांधी जी को असैसिनेट किया था वैसे ही एक बहुत क्रिटिकल सिचुएशन रही थी जब इंदिरा गांधी जी को असैसिनेट किया गया 1984 में। उसके बाद जो है पंजाब मैसेकर हुआ, बहुत गलत तरीके से मैसेकर भी किया गया, वो भी गलत था, ठीक है। Germany signed armistice treaty world war first के बाद जो है खत्म करने के लिए उसे जर्मनी ने साइन किया। तो कौन से वर्ष में, कौन सी तारीख में? तो 11 नवंबर 1918। Filaria is caused by which of the following, किसकी वजह से होता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? लेवल और भी बढ़ा देंगे, धीरे धीरे बढ़ता रहेगा, हाई लेवल से एकदम से एकदम डिफिकल्ट क्वेश्चन ले जा सकता। वैसे ये भी डिफिकल्ट ही क्वेश्चन है, यही सब क्वेश्चन आएगा। चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? Filaria is caused by which of the following? Mosquito, मच्छर की वजह से होता है, बच के रहें, आज के समय में मॉस्किटो से बहुत कुछ हो रहा है, ठीक है, समझ रहे हो। चलिए नॉर्मल आरबीसी कितना होता है एक इंसान में? नॉर्मली आरबीसी कितना होता है, कितने ट्रिलियन, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? अच्छा तो इस क्वेश्चन का आंसर बहुत आ, आसान क्वेश्चन है, 30 ट्रिलियन आरबीसी एक सेकंड में 2 ट्रिलियन बन जाता है, तो सोच के देखो इतना तो रहता ही होगा, है ना। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए। गोवा शिपयार्ड लिमिटेड एस्टेब्लिश किया गया कौन से वर्ष में? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। बेटा हर कोई ना देखो, हम मेहनत कर रहे हैं आपकी दो वीडियो पे, तीन वीडियो पे, साइंस ये वाली और वर्ल्ड अफेयर के फ्री क्लासेस में कह रहा हूँ, बाकी अनअकैडमी प्लस कोर्स में तो फुल मेहनत चलती ही है, यहाँ पे भी मेहनत ही चल रही है। वर्ल्ड अफेयर की वीडियो देखना स्टार्ट करो तो मैं आपको इतनी गारंटी दे रहा हूँ, दो महीने वर्ल्ड अफेयर की वीडियो देख लो, करंट अफेयर आएगा पेपर में, हंड्रेड परसेंट आएगा। सिर्फ आठ मिनट का वीडियो, मैं ये नहीं कह रहा एक घंटा पढ़ो, मैं तो आपको रिप्लेसमेंट दे रहा हूँ एक घंटे के करंट अफेयर का, आठ मिनट। कितना टाइम सेव कर रहे हो एक घंटे की जगह आठ मिनट में करंट अफेयर पढ़ के। पढ़ के देखो, मैं आपको बता रहा हूँ तीन महीने के करंट अफेयर में से सारा क्वेश्चन बनेगा। मैं घुमा फिरा के बारह महीने का करंट अफेयर तीन महीने में करा रहा हूँ, ठीक है। देखना एक बारी, उसमें नीचे छोटे छोटे तीन तीन पॉइंट लिखता हूँ ना, वो बेसिकली पिछले छह महीने के करंट अफेयर होते हैं रिलेटेबल।
जो साथ के साथ रिवाइज कराता हूं, 1957, जिसको बच्चे कमेंट बॉक्स में लिखते हो सर आपका करंट अफेयर पुराना है। अरे भाई मैं करंट अफेयर करा रहा हूं रिवाइज साथ के साथ, नए करंट अफेयर के साथ पुरानी चीजें रिवाइज होनी चाहिए, इसे कहते हैं करंट अफेयर असली। तो आंसर क्या इस क्वेश्चन है, पहले लोकसभा जनरल इलेक्शन कहां पे? आंसर क्या इस क्वेश्चन का? आंसर इस क्वेश्चन का 1952, 1952 इस क्वेश्चन का आंसर। अब आप इस चीज को समझो, आपकी आज अटर्नी जनरल की अपॉइंटमेंट हुई, तो आपका पर्पस नहीं बनता कि आप उस अटर्नी जनरल की अपॉइंटमेंट के साथ पिछली छह महीने में हुई हुई अपॉइंटमेंट कवर कराओ बच्चों को। बनता है कि नहीं कि हाँ पिछले छह महीने में ये ये अपॉइंटमेंट भी हुई है बच्चों, ये भी याद कर लेना एक बारी। बनता है ना, बच्चा थोड़ी है कि बारह महीने वाला बच्चा ही सिलेक्शन लेगा, तीन महीने की तैयारी करने वाला बच्चा भी तो चाहेगा ना कि उसको पिछला पता चले। वो मैं आपको वर्ल्ड अफेयर्स पे जरूर कराता हूँ, पढ़ना स्टार्ट कर दो, आज वीडियो शेयर करूंगा, देखना समझ आ जाएगा अपने आप, है ना। टेलीग्राम पे वीडियो का लिंक भेजूंगा, और जो इस क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन होगा ना उसका आंसर मुझे वर्ल्ड अफेयर्स पे चाहिए, आपका कंटेंट तभी पता चलेगा कि आप जुड़े हो। चलिए ये फाइनल क्वेश्चन है आपका, फिरदौसी कौन था? इस क्वेश्चन का आंसर मुझे वर्ल्ड अफेयर की वीडियो पे चाहिए, जो कि मैं आपको अभी शेयर कर रहा हूं अपने टेलीग्राम चैनल पे। वैसे मैं ये क्लास डेली कराता हूं, ठीक है, ये क्लास मैं डेली कराता हूं। आठ मिनट अभी और लगेंगे आपके, मतलब आप समझ लो एक घंटे का कंपाइलेशन है, ठीक है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है अमन सर wifistudy, इसे ज्वाइन करो, इसमें मैं वर्ल्ड अफेयर का वीडियो डाल रहा हूँ। ये क्लास मैं डेली सात बजे कराता हूँ, एक घंटे का। आज मैं थोड़ा सा पहले छोड़ रहा हूँ क्योंकि ये संडे, लेकिन फिर भी आप वर्ल्ड अफेयर के आठ मिनट की वीडियो देखो। स्पीडी साइंस सुबह होता है नौ बजे, फिक्स क्लास है। सैटरडे संडे को भी नहीं छोड़ता, तो मंडे को तो ऑब्वियसली क्लासेस होंगी, ठीक है। तो स्पीडी साइंस ज्वाइन कर लेना सुबह नौ बजे wifistudy पे। वर्ल्ड अफेयर की वीडियो मेरी जो है टेलीग्राम पे अवेलेबल करा रहा हूँ, देख लो। आठ मिनट मेहनत करो, आठ मिनट कुछ नहीं होते हैं भाई जीवन में, पता नहीं कितना समय बर्बाद क्यों। आठ मिनट इन्वेस्ट करना, एक घंटा भी पढ़ने का इंटरेस्ट है ना आपको करंट अफेयर, पढ़ते रहो, मैं मना नहीं कर रहा। आठ मिनट पढ़ के देखो, एक घंटे से बहुत ज्यादा फायदेमंद लगेगा। रोज पढ़ो, लेकिन बहुत बच्चे पढ़ रहे हैं, एक साल से पढ़ रहे हैं, यूपीएससी का पेपर में करंट अफेयर आगे डायरेक्ट, आपके में तो आएंगे पक्का। चलिए मेरा टेलीग्राम चैनल सर्च करो अमन सर wifistudy, सेशन को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो पे कमेंट डालिए, जो आपको डाउट है वो पूछिए, ठीक है। मिलते हैं, सेशन को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा, टेलीग्राम चैनल।